कोरोना देश में तेजी से फैल रहा है, ये बात देश का बच्चा बच्चा जानता है और इस कोरोना काल में भी कई अफवाहें फैल रही हैं। इसी में से एक अफवाह है जिसके बारे में आजकल खूब बातें हो रही हैं। इसलिए आज bharat@nine में भी हमने सोचा कि इस मुद्दे पर बात की जाए, क्योंकि सोशल मीडिया पर तमाम ऐसे लोग हैं जो वीडियो बनाकर ये दावा करते हैं कि कोरोना फाइव जी के ट्रायल से फैला है। इतना ही नहीं, कुछ लोग तो ये भी दावा करते हैं कि ये कोरोना है ही नहीं, फाइव जी की टेस्टिंग है। खैर, ये जो भी है, आज बात करना जरूरी है क्योंकि ये कितना सच है ये आप लोगों को बताना जरूरी है। नमस्कार, आप देख रहे हैं bharat@nine, आपके साथ मैं हूं kajol narayan. देश में कोरोना संक्रमण बहुत ही तेजी के साथ फैल रहा है। भारत दुनिया का पहला ऐसा देश है जहां पर एक दिन में चार लाख से ज्यादा संक्रमण के मामले आए हैं। वहीं देश में तेजी से फैल रहे कोरोना संक्रमण को लेकर सोशल मीडिया पर अलग अलग दावे किए जा रहे हैं। अब इस दावे की बात अगर कर ली जाए तो ये कहा जा रहा है कि फाइव जी की टेस्टिंग के कारण कोरोना फैल रहा है। एक दावा ये भी है कि कोरोना जैसी कोई बीमारी नहीं है, बल्कि ये फाइव जी रेडिएशन के कारण हो रहा है। तो आइए बताते हैं कि इस दावे पर विश्व स्वास्थ्य संगठन का क्या कहना है। सोशल मीडिया पर लोग क्या दावा कर रहे हैं। फाइव जी की टेस्टिंग बंद करो, इंसानों को बचाओ, इस टैगलाइन के साथ सोशल मीडिया पर एक पोस्ट वायरल हो रहा है। इसमें नीचे की ओर लिखा है, ये जो महामारी दूसरी बार आई है जिसे सब कोरोना का नाम दे रहे हैं, ये बीमारी कोरोना नहीं, फाइव जी टावर की टेस्टिंग की वजह से है। टावर से जो रेडिएशन निकल रहा है वो हवा में मिलकर हवा को जहरीला बना रहा है, इसलिए लोगों को सांस लेने में दिक्कत हो रही है और लोग मर रहे हैं। इसलिए फाइव जी टावर की टेस्टिंग को बंद करने की मांग करिए, फिर देखिए सब सही हो जाएगा। क्या वाकई ऐसा है? चलिए आगे समझते जाइए कि ये बातें आखिर क्यों हो रही हैं। फाइव जी नेटवर्क रेडिएशन का क्या कोई सिम्टम भी है? पहला, फाइव जी नेटवर्क रेडिएशन के कारण घर में हर जगह हल्का सा करंट महसूस हो रहा है। ऐसा कई बार आप लोगों के साथ हुआ होगा पिछले महीने या उससे पहले। दूसरा, गला कुछ ज्यादा ही सूखना, प्यास ज्यादा लगना। तीसरा, नाक से कई बार खून आना। ये दावा किया जा रहा है कि अगर आपके साथ वास्तव में ऐसा हो रहा है तो समझ लीजिए कि इस हानिकारक फाइव जी नेटवर्क रेडिएशन का हमारे ऊपर प्रतिकूल प्रभाव पड़ने लगा है। जरूरी सूचना, जैसे फोर जी रेडिएशन ने चिड़ियों पंछियों को खत्म किया था, वैसे ही फाइव जी रेडिएशन जीवों और मानव जाति के लिए बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। वक्त रहते इसका एकजुट होकर विरोध करना चाहिए और वक्त हो तो इस पोस्ट को ज्यादा से ज्यादा सोशल नेटवर्किंग साइट्स पर शेयर करें। इसके अलावा भी कई चीजें सोशल मीडिया पर देखी जा सकती हैं। कुछ पेपर की कटिंग्स भी वायरल हो रही है जिसमें कई लोग फाइव जी टेस्टिंग को बंद करने की मांग कर रहे हैं हालांकि News World India इसकी पुष्टि नहीं करता है। वहीं अगर डब्ल्यू एच ओ यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन की बात की जाए तो इस तरह की अफवाहों को लेकर एक सेशन है जिसमें कोरोना को लेकर सोशल मीडिया के दावे के बारे में विस्तार से समझाया गया है। वेबसाइट से fact five G mobile networks do not spread COVID nineteen नाम से एक पोस्ट है जिसमें बहुत साफ लिखा है कि वायरस रेडियो वेव और मोबाइल नेटवर्क से नहीं फैलते हैं। कोविड नाइनटीन उन देशों में भी फैल रहा है जहां पर फाइव जी की ना तो टेस्टिंग हो रही है, ना ही फाइव जी मोबाइल नेटवर्क है। कोरोना वायरस संक्रमित व्यक्ति की सांस की बूंदों से फैलता है जब वो छींकता है, बात करता है या थूकता है। इसके अलावा यदि किसी सतह पर संक्रमित इंसान की सांस की बूंदें गिरी हो, जिन्हें हम ड्रॉपलेट्स कहते हैं, तो उसे छूने और फिर नाक, मुंह और आंख छूने से कोरोना फैलता है और हम भी यही कहते हैं। इसके इतर भारत सरकार का एक विभाग डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन उर्फ डॉट, जिसे आप डी ओ टी भी कहते हैं, टेलीफोन और मोबाइल नेटवर्क वगैरह से संबंधित सभी मामले यही देखता है। इस विभाग ने मंगलवार यानी कि चार मई दो हज़ार इक्कीस को देश की टेलीकॉम कंपनियों को फाइव जी टेक्नोलॉजी की टेस्टिंग करने की इजाजत दे दी है। फाइव जी टेस्टिंग की एप्लीकेशन करने वाले टेलीकॉम ऑपरेटर से Bharti Airtel, Reliance Jio, Vodafone Idea और एम टी एन एल शामिल है। इन ऑपरेटर्स ने फाइव जी इक्विपमेंट्स बनाने वाली कंपनियां जैसे एरिक्सन, नोकिया और सैमसंग वगैरह के साथ साझेदारी कर रखी है। इसके अलावा जियो अपनी खुद की बनाई हुई टेक्नोलॉजी से भी फाइव जी टेस्टिंग करेगा। किन बैंड्स पर ट्रायल होगा? फाइव जी ट्रायल के लिए डी ओ टी टेलीकॉम ऑपरेटर्स को अलग अलग बैंड में एक्सपेरिमेंटल स्पेक्ट्रम्स दे रही है। इनमें तीन पॉइंट दो गीगाहर्ट्ज से तीन पॉइंट छह सात गीगाहर्ट्ज का मिड बैंड, चौवालीस पॉइंट दो पाँच गीगाहर्ट्ज से अट्ठाईस पॉइंट पाँच गीगाहर्ट्ज का मिलीमीटर वेव बैंड और सात सौ गीगाहर्ट्ज का सब गीगाहर्ट्ज बैंड शामिल है। इन स्पेक्ट्रम्स पर फिलहाल फोर जी सर्विस चलती है। इसी साल जनवरी में एयरटेल ने इन्हीं स्पेक्ट्रम्स को मिलाकर फाइव जी टेक्नोलॉजी को चला दिया था। इस टेस्ट को एयरटेल ने हैदराबाद के कमर्शियल नेटवर्क पर किया था। तो देखा आपने, और अब आप खुद फैसला कीजिए कि डब्ल्यू एच ओ इन अफवाहों को सिरे से खारिज कर रहा है। वहीं दूसरी तरफ फाइव जी ट्रायल को हरी झंडी मिल गई है। देखिए डॉक्टर क्या कहते हैं, इसे समझना जरूरी है। बेकार की अफवाहों पर ध्यान ना दें। कोरोना एक संक्रमण है जो संक्रमित व्यक्ति से फैलता है। बस आप जिम्मेदार व्यक्ति बने रहिए, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करिए, हाथ को धोएं और News World India ऐसी किसी अफवाह को बढ़ावा नहीं देता। हमारा मकसद सिर्फ आप लोगों तक सही जानकारी पहुंचाना है। आज के लिए इतना ही, कल फिर लौटेंगे किसी खास मुद्दे के साथ। आप बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।